भारतीय पहलवान नरसिंह यादव के ओलंपिक अभियान को आज बड़ा झटका लगा है। नरसिंह यादव पर डोपिंग की वजह से चार साल का बैन लगा दिया गया है। इस बैन के बाद नरसिंह यादव रियो ओलंपिक से बाहर हो गए हैं। नरसिंह ने अपने ऊपर बैन लगने के मुद्दे पर कहा कि वो बहुत ही निराश और आहत हैं। एक उम्मीद की किरण जगी थी जो बुझ चुकी है। उन्होंने कहा कि इस फैसले ने मेरा सपना छीन लिया है। इस बीच उन्हें रियो ओलंपिक गांव आज ही छोड़ने के आदेश दिए गए हैं। आपको बता दें कि आज नरसिंह यादव का मुकाबला होना था, मगर अब ये मुकाबला नहीं होगा। नरसिंह के ऊपर लिए गए फैसले पर कैस में चार घंटे की लंबी बहस हुई थी। वाडा की अपील पर कैस ने नाडा के फैसले को मानने से इनकार कर दिया। उन्होंने फैसला सुनाया कि उनके खाने या पीने में मिलावट की बात सही नहीं है। अदालत ने नरसिंह के उस तर्क को भी मानने से इनकार कर दिया कि उनके साथ साजिश हुई है, क्योंकि इसे साबित करने के लिए नरसिंह के पास कोई सबूत नहीं है। इसी तर्क को देखते हुए नाडा ने उन्हें ओलंपिक में हिस्सा लेने की अनुमति दी थी। वहीं डब्ल्यूएफआई के अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह ने कहा है कि ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। नरसिंह को क्लीन चिट मिल चुकी थी, लिहाजा अचानक से प्रतिबंध लगाने का कोई मतलब ही नहीं बनता। तो उम्मीद की जा रही थी कि नरसिंह यादव देश को मेडल दिलाएंगे, लेकिन खेल पंचायत के फैसले से न सिर्फ नरसिंह यादव को बल्कि पूरे देश को धक्का लगा है। देखते रहिए DB Live.